हेलो गाइस, और मैं आपका स्वागत करता हूं DREAM CAR TECH YouTube channel में। दोस्तों मेरा नाम है दिव्य और दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं किया सोनेट के बारे में। दोस्तों किया सोनेट की प्राइसिंग कंपनी ने रिलीज़ कर दी है, तो आज हम बात करने वाले हैं इसी टॉपिक के ऊपर कि कौन सा मॉडल और कौन सा मॉडल आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगा और अगर आपको कौन से फीचर्स की रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से आपको कौन-कौन सा मॉडल आपके लिए सूट होता है। तो दोस्तों इसके बारे में हम बात करने वाले हैं और साथ ही मैं आपको इस कार की प्राइसिंग भी बताने वाला हूँ सारे मॉडल्स की, पेट्रोल और डीजल दोनों में। तो दोस्तों सबसे पहले आता है HTE model, जो कि आता है 1.2 लीटर पेट्रोल इंजन के साथ में, जिसकी प्राइस शुरू होती है 6.71 लाख रुपीस एक्स शोरूम से। और अगर हम HTE में डीजल की बात करें तो उसकी प्राइस शुरू होती है 8.0 लाख रुपीस से। तो दोस्तों HTE model जो 1.2 लीटर पेट्रोल इंजन के साथ में आता है उसमें आपको कौन-कौन से फीचर्स मिलते हैं उसके बारे में मैं आपको थोड़ा सा बता दूं। तो दोस्तों इसमें आपको जो है 82 BHP की पावर जनरेट करने वाला 1.2 लीटर का Hyundai का इंजन मिलता है और इसका जो टॉर्क का आउटपुट है वो है 115 न्यूटन मीटर। तो दोस्तों अगर हम फीचर्स की बात करें बेस मॉडल में तो यहाँ पर आपको एयर कंडीशनर मिलता है जो कि मैनुअल है और पावर विंडोज़ इसमें मिलती है, लेकिन सिर्फ फ्रंट की दो पावर विंडोज़ दी गई है कार में। और कुछ बेसिक फीचर्स जैसे कि ड्यूअल फ्रंट एयरबैग्स, ABS और EBD। और इसमें आपको एक एक्स्ट्रा फीचर मिलता है जो कि जनरली बेस मॉडल में नहीं आता है, वो है ब्रेक असिस्ट। और दोस्तों अगर हम इसकी व्हील साइज़ की बात करें तो वो है वन फाइव यानी कि आर वन फाइव यानी कि फिफ्टीन इंच के स्टील व्हील्स इसमें आपको मिलते हैं। और दोस्तों इसमें अगर हम इंफोटेनमेंट सिस्टम की बात करें तो वो इसमें नहीं दिया गया है, यानी कि इसमें कोई भी तरीके की डिजिटल या फिर नॉर्मल वाली कोई भी तरीके की म्यूज़िक सिस्टम नहीं दी गई है, ना ही स्पीकर्स दिए गए हैं, वो आपको बाहर से लगवाना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर दूसरे कुछ छोटे मोटे फीचर्स की बात करें तो यहाँ पर आपको रियर एसी वेंट्स भी प्रोवाइड करती है कंपनी बेस मॉडल से। तो कुल मिलाकर जो सभी कंपनीज में होता है बेस मॉडल में कुछ ऐसे फीचर्स होते नहीं हैं, वैसा ही इसमें भी है। तो दोस्तों इसके ऊपर अगर हम एक मॉडल जाए यानी कि HTK model, जिसकी पेट्रोल नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन की प्राइस शुरू होती है seven point five nine lakh rupees से, यानी कि आपको बेस मॉडल के ऊपर लगभग नाइन्टी थाउजेंड रुपीज़ का प्रीमियम पे करना पड़ता है। लेकिन इस नाइन्टी थाउजेंड रुपीज़ की प्राइस पे करने के ऊपर आपको कौन-कौन से फीचर्स मिलते हैं उसकी अगर हम बात करें तो दोस्तों इसमें आपको फ्रंट और रियर दोनों में पावर विंडोज़ मिलती है और सेंट्रल लॉकिंग का भी ऑप्शन है रिमोट के साथ में। और इसकी जो सीट अपहोल्स्ट्री है वो फैब्रिक प्लस लेदर दोनों का मिक्सचर में आती है। और इसमें व्हील साइज़ जो है वो इंक्रीज़ हो जाती है 15 इंच से 16 इंच।
और दूसरे कुछ छोटे मोटे फीचर्स की बात करें तो यहाँ पे आपको सीट जो है सिक्स वे एडजस्टेबल की जगह पे एट वे एडजस्टेबल मिल जाती है और सनग्लास होल्डर मिलता है और तो और फॉलो मी होम हेडलैम्प्स और जो मेन फीचर जो इस मॉडल से स्टार्ट होता है वो है इंटीग्रेटेड म्यूज़िक सिस्टम, यानी कि आपको इसमें म्यूज़िक सिस्टम मिलती है विथ डिजिटल डिस्प्ले और फ़ोन और ऑडियो स्ट्रीमिंग ब्लूटूथ कंपेटिबल है और एफएम रेडियो है और आप, आप ऑक्स के ज़रिए अपने फ़ोन को भी कनेक्ट कर सकते हैं। तो बस दोस्तों इतने फीचर्स आपको इसमें ऐड हो जाता है नाइन्टी थाउजेंड रुपीज़ के प्रीमियम को पे करने के बाद। और अगर हम इससे एक मॉडल ऊपर जाए यानी कि HTK plus मॉडल, जी हाँ दोस्तों HTK के ऊपर आता है HTK plus मॉडल। इसमें आपको अगर हम प्राइस की बात करें तो एट्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ आपको एक्स्ट्रा पे करनी पड़ती है और इस एटी फाइव थाउजेंड के प्रीमियम में आपको HTK मॉडल के साथ में कुछ और फीचर्स ऐड होते हैं, जैसे कि इस कार से आपको HTK plus मॉडल में आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल के साथ में एसी आता है, reverse parking camera with adaptive guidelines भी मिल जाए शुरू हो जाता है। उसके अलावा रूफ रेल्स आती है और मेन फीचर जो कि एटी फाइव थाउजेंड एक्स्ट्रा पे करने पे आपको मिलता है वो है प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स। हालांकि इसके अंदर भी हेलोजन बल्ब होता है लेकिन प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिलना एक काफ़ी अच्छी बात है। और तो और आपको इसमें एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कार प्ले का भी सपोर्ट मिलना शुरू हो जाता है। और इसका जो डिस्प्ले है वो टच स्क्रीन डिस्प्ले हो जाता है, जो कि HTK मॉडल में सा नॉर्मल सा डिजिटल डिस्प्ले था और यहाँ पे आपको HTK plus में टच स्क्रीन डिजिटल डिस्प्ले मिलता है और छः स्पीकर के साथ में ये कार आती है। तो दोस्तों कुल मिलाकर अगर हम सबसे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट की बात करें तो वो है HTK plus model. तो दोस्तों यहाँ पर अगर हम बात करें HTK plus मॉडल जो है सबसे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी क्यों है, तो इसके बारे में आपको मैं बता दूं कि यहाँ पर आपको HTK मॉडल के ऊपर सिर्फ एटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का प्रीमियम प्राइस पे करने के ऊपर आपको मिलता है ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल के साथ में एयर कंडीशनर और reverse parking camera with adaptive guidelines और प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स और ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स, ऐसे बहुत सारे फीचर्स ऐड होते हैं। और यहाँ पर मेन चीज़ जो मेरे को लगती है वो है कि HTK मॉडल में सिर्फ छोटा सा डिजिटल डिस्प्ले आता है, उसकी जगह पे आपको इसमें मिलता है एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कार प्ले के सपोर्ट के साथ में टच स्क्रीन डिस्प्ले। तो दोस्तों कुल मिलाकर अगर हम देखें जो एटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का जो प्राइस अगर आप पे कर रहे हैं HTK मॉडल के ऊपर HTK plus मॉडल के लिए, तो ये फुल्ली जस्टिफाइड है। एटी फाइव थाउजेंड में आप आफ्टर मार्केट भी इन सारे फीचर्स को लेने जाएंगे तो शायद नहीं मिलेंगे और किया की क्वालिटी के लेवल के तो वो नहीं मिलेंगे कहीं पे भी।
तो दोस्तों यही है HTK plus model सबसे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी। और इसके ऊपर अगर हम बात करें एच टी एक्स और जी टी एक्स मॉडल, तो यहाँ पर दोस्तों एच टी एक्स मॉडल अगर आप लेना चाहते हैं तो यहाँ पे सिर्फ डीजल में अवेलेबल है और यहाँ पे टॉप मॉडल जो है पेट्रोल में अगर आपको चाहिए है तो वो है अवेलेबल सिर्फ टर्बो चार्ज इंजन के साथ में, जो कि है 1.0 लीटर का टर्बो चार्ज इंजन, जो कि प्रोड्यूस करता है 118 बी एच पी, एक सौ अट्ठारह बी एच पी की पावर और 172 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क। तो दोस्तों यहाँ पर अगर हम कंपैरिजन करें इन दोनों के फीचर्स की, तो जी टी एक्स मॉडल और डीजल में एच टी एक्स मॉडल, तो दोस्तों यहाँ पर आपको HTK plus की कंपैरिजन में आपको डी आर एल्स मिल जाती है और हेडलाइट्स जो है वो भी एल ई डी मिलती है और टेल लाइट्स भी एल ई डी मिलती है और सनरूफ भी आपको टॉप मॉडल से मिलना शुरू होता है, यानी कि एक्स वाला जो मॉडल है एच टी एक्स या फिर जी टी एक्स, वहाँ पे आपको सनरूफ मिलता है जो कि इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल है। और यहाँ पर दूसरे कुछ फीचर्स की बात करें तो डोर हैंडल्स जो है क्रोम में मिलते हैं और फ्रंट और रियर में दोनों में कप होल्डर्स मिलते हैं। दोस्तों एक और कंपैरिजन मैं आपको बता दूं जी टी एक्स मॉडल और एच टी एक्स मॉडल के बीच में, तो दोस्तों यहाँ पर एच टी एक्स और जी टी एक्स मॉडल के बीच में आपको डीजल में अगर हम बात करें तो सिर्फ थर्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ का डिफरेंस है, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा जस्टिफाइड है। अगर आप टॉप मॉडल ही लेने की सोच रहे हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि एच टी एक्स की जगह पे आप G T X model opt के लिए, क्योंकि जी टी एक्स मॉडल में अगर हम सबसे बड़ा कोई चीज़ की बात करें सेफ्टी में, तो यहाँ पर दोस्तों एच टी एक्स में आपको दो एयरबैग मिलती है, जबकि जी टी एक्स में सिक्स एयरबैग का आपको मिलती है कार में। और दोस्तों यहाँ पर दूसरी एक चीज़ ऐड हो जाती है जो कि है फ्रंट पार्किंग सेंसर्स। तो दोस्तों बस यहाँ तक ही आज की वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक they दीजिए और अगर आपको हमारा चैनल पसंद आता है तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। और दोस्तों मैंने यहाँ पर एक और वीडियो भी बनाया था किया सोनेट का, उसको आप आई बटन में चेक कर सकते हैं।